जय श्री श्याम श्याम प्रेमियों, आज मैं आपको एक ऐसे शख्स से मिलवाने जा रहा हूँ जिन्होंने हिंदुस्तानी नहीं, हिंदुस्तान के बाहर भी अपने भजन गा गा के इतना नाम शोहरत कमाई है और उसी शोहरत के बादशाह हमारे प्यारे भैया, हमारे श्याम जगत के सबके चहेते दिलों की जान, हमारे बीच में शीतल भैया, SHEETAL PANDEY जी। SHEETAL PANDEY जी आज हम आपको मिलवाने लाए हैं SHEETAL PANDEY जी से और SHEETAL PANDEY जी से कुछ सवाल उनकी ज़िंदगी के हम उनसे करने जा रहे हैं। आप सबके बीच में इन्होंने किस प्रकार से श्याम जगत में अपना मुकाम पाया है ये आज हम बताएंगे। कितने सालों से आप इस भजन लाइन में हैं?
सालों से तो पहले तो सभी जितने भी व्यूवर्स हैं आपके, जितने भी श्याम प्रेमी हैं, उन सभी को पहले तो मेरा बहुत बहुत नमस्कार, जय श्री श्याम सभी श्याम प्रेमियों को। सालों की बात कहें तो मुझे आज भी याद है कि मैंने पहली बार जब ऑफिशियल रूप से अगर मैंने भजन गाना शुरू किया था तो 9 अक्टूबर सन 2000 था, जब मैंने पहली बार मेरे गुरुजी ने मुझे, मेरे गुरुजी अभी श्री आर के सितारा जी, राकेश कुमार शर्मा जी, जो अभी बाबा के चरणों में लीन हैं, उनके माध्यम से पहली बार मैंने माइक पकड़ के ऑफिशियली गाया था। वैसे तो स्कूल्स में आप हम जितने भी सेमिनार वगैरह होते थे, जितने भी फीस्ट होते थे, उनमें हम लोग जाकर गाया ही करते थे, लेकिन ऑफिशियल अगर कहा जाए कि पहली बार अगर आपने पूरे साजो साज के साथ या किसी स्टेज पर परफॉर्म किया, डिवोशनल स्टेज पर, तो फर्स्ट टाइम मैंने 9 अक्टूबर सन 2000 को मैंने गाना शुरू शुरुआत करी।
ये प्रेरणा आपको किन से मिली ये सब कुछ करने की?
देखिए, प्रेरणा तो किन से मिली, <clears throat> मेरी फैमिली में मेरे दादाजी गाया करते थे, शौकिया, मेरे पिताजी भी शौकिया गाते हैं, लेकिन वैसा कोई कभी किसी मंच पर परफॉर्म नहीं किया। लेकिन म्यूज़िक तो अब दादाजी से ही फैमिली में ही है, दादाजी का मन बहुत होता था। फिर हम लोग स्कूल में गाया करते थे, हमारे जो <clears throat> teacher थे वो, मैं थोड़ा बहुत गा लेता था, तो मुझे हमेशा स्कूल को परफॉर्म करने के लिए या स्कूल को सामने रखने के लिए मेरे को हमेशा भेज दिया करते थे। तो वो शुरू से ही ऐसा प्यार बनता गया और मैं एक एक सीढ़ी आगे चढ़ता गया। शौक कब आज प्रोफेशन बन गया पता ही नहीं पड़ा।
तो आपके घर में कभी इस चीज़ का ऑब्जेक्शन नहीं हुआ कि आप इस प्रकार से जो भजन, वैसे तो भजन गाना बहुत अच्छी बात है, लेकिन फिर भी हर माँ बाप का एक सपना होता है कि हमारा बेटा कुछ अलग करे, जज बने, आरएस बने, आईएएस बने। इस बारे में आपके घर वालों की क्या राय रही?
देखिए, <clears throat> मेरे घर में कभी किसी ने नहीं चाहा कि मैं कभी भजन गाऊं। मेरे पिताजी ने तो बिल्कुल नहीं चाहा कि मुझे भजन गाने चाहिए या मुझे कभी भी आ, कहीं गाना चाहिए। आज तो आपका मीडिया बहुत हाइप हो गया और आज लोग इस म्यूज़िक को लेकर जागृत हो गए। <clears throat> लेकिन जब मैंने भजन गाना शुरू किया था उस समय कोई गाने बजाने को इतनी तवज्जो नहीं हुआ करती थी। मेरी फैमिली सारी वेल एजुकेटेड है, सब लोग बहुत अच्छे पदों पर हैं, बहुत अच्छा सबका हिसाब किताब है, बहुत बढ़िया लेवल पर सब लोग काम करते हैं और सब लोग, कोई प्रोफेसर है, कोई इंजीनियर है, कोई एयरफोर्स में है। तो पिताजी भी यही चाहते थे कि मैं भी कुछ ऐसे ही करूँ, लेकिन मेरा मन <clears throat> हमेशा यहीं लगा रहा। तो मेरी माताजी ने मुझे बड़ा सपोर्ट किया। मेरी माताजी की वजह से ही मैं आज भजन गा पा रहा हूँ। तो उसका कारण सिर्फ और सिर्फ माताजी ने, बाद में मजबूरी में पिताजी ने भी एक्सेप्ट कर लिया कि चलो ठीक है, गा रहा है तो क्या किया जाए। जब कुछ नहीं हुआ, उन्होंने सब कुछ कोशिश कर ली, <laughs> तो मेरी माताजी के आगे वो भी हार गए। <laughs> तो क्या करें, <clears throat> बस आपके सामने हूँ।
एक बात कई बार मैंने देखी है कि बच्चे आपके गाए हुए भजनों को कुछ ज़्यादा ही गुनगुनाते हैं। वैसे तो बड़े भी बहुत अच्छे गुनगुनाते हैं सभी, लेकिन बच्चों में ये देखा है कि शायद आपके भजनों को बड़े प्यार से गुनगुनाते हैं, बच्चों को बड़ा आपसे प्यार है, ये क्या कारण है?
देखिए, बच्चों बच्चों के से प्यार है। <clears throat> बच्चों के मन में जगह बनाने के लिए पहले बच्चा बनना पड़ता है। आप बच्चों को अगर उनके मन में जगह बनानी है तो सबसे पहले आप बच्चा बनो, तब आपको उनकी तरह, उनके जैसा, अगर आज मैं एक एज ए बिग आर्टिस्ट या एज ए बिग मैन या बिग सेलिब्रिटी टाइप अगर सामने वाले बच्चों से आप मिलते हो तो बच्चे आपको उतना तवज्जो नहीं देंगे। वो वो बात चली गई, वो ज़माना चला गया कि लोग, आज आपको सरल रहना पड़ेगा, आपको समाज में सबके हाथ जोड़ के अगर आप चलेंगे तो बच्चे आपको नॉर्मली पसंद करेंगे। और बच्चों को भी कुछ ऐसा मैं मजाक में बोला करता हूँ, बच्चों को भी लगता है कि भाई मेरी तरह कोई व्यक्ति है या हमारी तरह कोई छोटा सा सिंगर है, तो वो शायद मेरे से उनकी कम्युनिटी का लगता हूँ मैं। बस बाकी तो प्यार है उन सबका और वो इसलिए कर रहे हैं।
मैंने अक्सर आपको देखा है कि आप अपने से ज़्यादा दूसरे लोगों को ज़्यादा तवज्जो देते हैं। अगर आपके साथ कोई आता है तो उन लोगों में आप ज़्यादा उनको प्रभावित करते हैं, उनको आप आगे बढ़ाने की कोशिश करते हैं, अपने पे ध्यान ना दे के उन लोगों को ज़्यादा आगे बढ़ाते हैं। क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, मैं किसी को बढ़ाने वाला नहीं हूँ। सबसे पहले तो आ, मेरे गुरुजी ने एक बात मुझे सिखाई थी कि बेटा आ, आपकी किस्मत में जो है ना वो आपसे कोई नहीं छीन सकता, कोई भी नहीं छीन सकता। तो आप किसी से जेलसी, किसी के प्रति मन में गलत भाव, दुर्भाव रखना ही नहीं। तो मैं गुरुजी की उन्हीं बातों पे चल रहा हूँ, मेरे को किसी से कुछ लेना देना नहीं है। मुझे पता है श्याम बाबा बैठा है, श्याम बाबा ने जिसको आगे बढ़ाना है वो उसको आगे बढ़ा ही देगा। अब माध्यम कोई भी बन सकता है, तो मैं बस वो माध्यम हूँ और मेरे पास कुछ नहीं है।
आपने बहुत सही कहा। और मैं आपसे एक सवाल और करना चाहता हूँ कि ये जो आजकल भजनों के बदलाव आ रहे हैं, भजनों का जो बदलाव स्वरूप जो आप देख रहे हैं आजकल भजनों में आपने देखा होगा काफ़ी बदलाव आ चुका है, भजनों का स्वरूप बदला जा रहा है, इसके बारे में आपकी क्या राय है?
देखिए, सवाल बहुत टेढ़ा है, क्योंकि दो भाग बढ़ चुके हैं आज डिवोशनल में। सब कुछ वही है जो हम गा रहे हैं, वो भी वही है। हम, हमारा भी मेन मोटिव यही है कि इंसान भगवान से जुड़े। पुराने लोगों का भी मोटिव यही है कि लोग भगवान से जुड़े। वो भी क्या चाहते थे? वो भी तो यही चाहते थे ना कि भाई भगवान से लोग जुड़े। हम भी यही चाहते हैं लोग भगवान से जुड़े। लेकिन ज़माना बदल गया। पहले पेजर आया, पेजर के बाद फिर मोबाइल फ़ोन्स आए, अब और हाईटेक मीडिया आ गया, सोशल मीडिया आ गया, बहुत सारे काम आ गए। तो जैसे जैसे ज़माना चेंज हुआ वैसे वैसे भजन भी चेंज हो गए, वैसे वैसे लिसनर भी चेंज हो गए, वैसे वैसे सुनने वाले भी चेंज हो गए। मैं नहीं कहता पुराने भजनों में जो जान है वो आज आज भी अगर उन्हें गाया जाए और तरीके से गाया जाए, जैसे आज बहुत बड़े बड़े सिंगर्स हैं जो पुराने भजनों को गाते हैं, तो आज भी वो चीज़ बहुत चाहिए। लेकिन कितने परसेंट लोग, कितने परसेंट लोग आप उनको सुनेंगे? तो जैसे जैसे ज़माना बदल रहा है वैसे वैसे हर चीज़ बदल रही है।
आपका कहना है कि बदलते ज़माने के साथ हमें भी थोड़ा थोड़ा बदलाव लाना चाहिए।
बदलना लाना चाहिए, मेरा मेरी सोच ही है।
बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही बात।
बाकी तो सब सबके अपने अलग अलग विचार हैं, कोई कुछ सोचता है। अब सब हर हर आदमी तो आ, किसी भी एक स्टार को पसंद नहीं करता ना। सिंगर तो बहुत सारे हैं, ज़रूरी नहीं कोई कुछ कुमार शानू को कुछ लोग पसंद करते हैं, कुछ लोग सुखविंदर सिंह साहब को पसंद करते हैं, कुछ लोग सोनू निगम साहब को पसंद करते हैं। तो इस ये वही देश है जहाँ बादशाह और हनी सिंह जी को भी पसंद किया जाता है। तो ज़रूरी नहीं है कि हर आदमी एक ही टेस्ट गाएगा या हर आदमी एक ही तरह का गाएगा तो लोग वहाँ उसको पसंद करेंगे। सबकी अपनी अपनी फ़ैन फॉलोइंग है, हर एक इंसान का अपना एक दायरा है और वो हर हर अपने दायरे में वो काम कर रहा है।
आज तक आपको सब कुछ मिला, मैंने जहाँ तक देखा है आपको हर वो खुशी, हर वो मुकाम, हर मुकाम मिला है, मगर कहीं आपको लगता है कि अभी भी कोई दिली ख्वाहिश आपकी कोई ऐसी जो आपको मन में खटकती हो जिसको आप पूरा करना चाहते हैं, या ज़िंदगी में ऐसा कुछ लगता है कभी आपको?
देखिए, मेरे की इच्छा तो ज़रूर है, भगवान ने मुझे सब कुछ दिया है, लेकिन मेरे को एक काम करना है और श्याम बाबा की कृपा रही तो मैं ज़रूर करूँगा। और वो काम ये है कि मुझे सारे जितने भी श्याम जगत के शीर्ष के जो भजन गाने वाले हैं या एक भजन गाने वाले जो हम लोग लोग हैं, जितने भी आर्टिस्ट हैं, मुझे एक उनकी यूनिटी तैयार करनी है। भाई ज़रूरी नहीं है कि कलाकार ही गलत होता है, कभी-कभी हमारे साथ भी गलत होता है।
और जब हमारे साथ गलत होता है तो हमारे डिफेंड में कोई खड़ा नहीं होता। आज सोशल मीडिया पर किसी भी आर्टिस्ट के लिए कुछ भी बात बोल दी जाती है और उसको बहुत उछाला जाता है। कलाकार पैसे लेता है, भजन गाता है, आपसे वो मांगने नहीं आता कुछ भी। आप कलाकार को फ़ोन करते हो कि आप हमारे कीर्तन में आइए, कलाकार आपको फ़ोन नहीं करता कि आप हमें बुलाइए। कलाकार के साथ गलत हो गया, उसके लिए कोई खड़ा ही नहीं होता। मंडल वालों के साथ गलत हो गया तो पचास मंडल एक साथ खड़े हो जाते हैं और उस कलाकार के लिए न जाने क्या क्या बोलते हैं। मैं कई वर्षों से आदरणीय श्री नंदकिशोर नंदू जी, दादाजी से भी मैंने इस विषय पे बात करी। मेरी पप्पू भैया, श्री पप्पू शर्मा जी खाटू वालों से इस विषय में बात हुई, रोमी भैया से बात हुई, संजय मित्तल जी से बात हुई, संजय खेमका जी से बात हुई, संजय पारिक जी से बात हुई। बहुत समय से मेरा ये एक प्रयास चल रहा है कि भजन गायकों की एक ऑर्गेनाइजेशन हो, आर्टिस्ट की एक ऑर्गेनाइजेशन हो कि आर्टिस्ट के साथ कुछ भी गलत हो जाए या सपोज एन हमारी ज़िंदगी में सिर्फ हमारा गाना बजाना है, हमारे साथ कोई मिसहैपनिंग हो जाए तो हमारा एक ऐसा ऑर्गेनाइजेशन होना चाहिए कि हमारी फैमिली, आर्टिस्ट की फैमिली किसी के सामने हाथ नहीं फैलाए। आर्टिस्ट की फैमिली ऐसी हो कि हम सब लोग इतना कमाते हैं, एक दिन की भी अगर अपनी पेमेंट छोड़ दें तो वो जो आर्टिस्ट है जिसके साथ कुछ हो गया तो उसकी ज़िंदगी में, उसके बच्चों में, वो बच्चे कभी भी इस बात को शर्म के साथ नहीं कहेंगे कि मेरे पिताजी भजन गाते थे, मेरे पिताजी ढोलक बजाते थे, मेरे पिताजी एक म्यूजिशियन थे। वो फ़क्र से बोलेगा, बड़े फ़क्र से बोलेगा, बहुत ज़्यादा फ़क्र से कि मेरे पिताजी एक आर्टिस्ट थे। आर्टिस्ट के प्रति उसके मन में एक इज्जत बढ़ जाएगी, ना कि उसके मन में द्वेष होगा। मेरा पता नहीं मेरे श्याम बाबा मेरी वो कब इच्छा पूरी करेंगे, मुझे नहीं पता, क्योंकि मैं बहुत मुश्किल काम है ये करना, सब आर्टिस्टों को एक करना, और एक करके कोई भी किसी के साथ गलत करे, आर्टिस्ट की गलती हो तो आर्टिस्ट को सज़ा मिले, मंडल अगर आपके साथ गलत करता है तो न्याय होना चाहिए। ज़रूरी नहीं कि सारे सब सब गलतियों का ठीकरा सिर्फ आर्टिस्ट पे ही ठोक दिया जाए। वो एक लाख रुपए ले, वो दस लाख ले, वो दो रुपये ले, वो फ्री में जाए, उसका कोई द्वेष नहीं होना चाहिए कि यार ये इसने एक लाख रुपए क्यों लिए, तो इसने पचास हज़ार क्यों लिए, तो इसने दस हज़ार रुपये क्यों लिए। बिल्कुल नहीं। मेरे ये मेरी अभी एक इच्छा है जो मुझे पूरी करनी है। अब वो बाबा कब करेगा वो बाबा जाने। मेरे बड़े शीर्ष के जो लोग हैं, मैंने उन सबके चरणों में ये निवेदन किया है। अब देखते हैं कब वो सब मान जाते हैं तो सब लोग ठीक हो जाएगा सब।
बहुत ही अच्छी सोच रखते हो आप और आपकी इस सोच को बाबा ज़रूर कामयाब करेगा। और इसी के साथ मैं आपसे एक चीज़, एक सवाल और मैं आपसे कर रहा हूँ।
आपने जो अब तक इतने अच्छे अच्छे भजन गाए, इतने मीठे मीठे, इतने प्यारे प्यारे भजन, मैं जान सकता हूँ आपका जो राइटर है, उस राइटर के बारे में आपका क्या राय है, आपका फेवरेट राइटर कौन है?
देखिए, बात कही जाए फेवरेट राइटर की तो फेवरेट तो शब्द बड़ा अलग सा होता है। वो तो पॉइंट आउट हो जाता है किसी एक के लिए कि यार वही है या वो ऐसा नहीं। मेरे पास राइटर बन के तो कोई मुझे मिला ही नहीं। मेरे पास मेरे सारे भाई हैं। राइटर बोला जाए तो राइटर शब्द से तो सिर्फ़ इतनी सी बात हो जाएगी कि उससे भजन लिखवाया और उसका बहिष्कार हो गया। अगली बार जब उसको तभी याद किया जाए जब उससे भजन लिखवाना हो या उससे सिर्फ़ भजन की बात करनी हो। मेरे सारे भाई हैं जिनसे मेरा प्रेम है और जिनसे मेरा प्यार है। मैंने मेरी ज़िंदगी में मैंने पहला भजन जो जो लोगों ने मेरे साथ पसंद किया वो आदरणीय श्री पप्पू जी बेधड़क कानपुर वाले, उनका मैंने एक भजन गाता था, तेरी तुलना किससे करूँ मैं तुमसा और ना कोई। कोटा में मैंने ये भजन गाया तो उसके बाद मेरी लाइफ में एक मेरा भाई आया, मैं भाई बोलता हूँ हमेशा से, मेरा भाई है, मेरा बहुत अच्छा दोस्त है, मेरे भाई सोनू, आप जानते होंगे आदित्य मोदी, उनका नाम सोनू है। मैंने कई कई भजन राइटरों के सम्मान में उनके भजन गाए। रोमी भैया बहुत अच्छे राइटर हैं, मतलब उनकी लेखनी का बहुत बहुत जवाब ही नहीं, इतना सुंदर लिखते हैं वो, और मैंने उनके बहुत सारे भजन गाए हैं। लेकिन हाल फ़िलहाल मेरा जो भाई है सोनू, वो मेरे लिए तो क्या, वो बाबा के बहुत सुंदर शब्दों को चुनकर, बाबा के सुंदर सुंदर शब्दों का गुलाबों को एक माला बना के वो मुझे पहना जाते हैं, और वो मुझे पहना जाते हैं तो काम उनका होता है, नाम मेरा हो जाता
आपने भी कभी भजन लिखने की कोशिश की? क्या कभी आपने कोई भजन लिखा?
है। मैं मैं आपको इससे इस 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 विषय में मैं आपको एक बात इस इस विषय में आपको एक बात बताऊँ मैं, तो आप हंसेंगे बहुत ज़्यादा। मैंने मेरी लाइफ में एक बार एक भजन लिखा, मुझे आज भी याद है, मैं गिरिडीह जा रहा था, गिरिडीह झारखंड में एक जगह है गिरिडीह। तो बैठे बैठे मैं पेन कॉपी ले ली और मैंने वो अपना मेरा सूटकेस था, तो मैंने एक भजन लिखा, चांदी जैसे रंग है तेरा सोने जैसे बाल पे। वो भजन लिख गया, कंप्लीट हो गया, और उसी रात मेरा सूटकेस चोरी हो गया, पूरा का पूरा सामान चोरी हो गया। तो मेरे को कोई कहीं ना कहीं ऐसा महसूस होता है, भगवान कहता है तुझे गाने का तो दिया है ना तो तू गा, बस तू और दूसरा काम मत कर, दूसरे का काम में इंटरफेयर मत कर। तेरे को अगर भजन लिखने होंगे तो तेरे पास बहुत सारे भाई हैं, उनसे बोल दे वो लिख लेंगे। तो बाकी भविष्य का पता नहीं, अगर कभी कुछ ठाकुर जी ने एक शब्द दिए तो मैं भाइयों को बोल दूंगा, वो लिख के दे देंगे। मैं पता नहीं, लिखना तो थोड़ा सा एक माइंड में एक हो जाता है, तो मेरे भाई है ना मेरे पास बहुत सारे लिखने के लिए, वो अपने आप लिख देते हैं मेरे पास।
बहुत अच्छी सोच है आपकी। और एक सवाल और मैं आपसे, आपकी ज़िंदगी में, आपकी ज़िंदगी में सबसे ज़्यादा अहमियत, एक अहमियत होती है, मैं जानना चाहता हूँ, दर्शकों को बताना चाहता हूँ कि आपकी ज़िंदगी में सबसे ज़्यादा अहमियत किस चीज़ की है, किस शख्स की है?
देखिए, मेरी ज़िंदगी में सबसे ज़्यादा अहमियत है मेरी माँ की। उनके अलावा अगर कोई फर्स्ट प्रायोरिटी अगर किसी को दी जाती है तो मेरे माता पिता, बस। और उनके बाद तो सब श्याम प्रेमी एक जैसे हैं मेरे लिए।
तो मैं आपसे कहना चाहूँ कि श्याम प्रेमियों के लिए आपका क्या संदेश है? आज आपको श्याम प्रेमी, क्योंकि आज जो आपको देख रहे हैं वो सभी श्याम प्रेमी हैं, और श्याम प्रेमियों के लिए आपका क्या संदेश है?
देखिए, श्याम प्रेमियों के लिए मेरा सिर्फ इतना संदेश है, एक दूसरे के साथ और एक दूसरे की बात सुनकर सुनकर सिर्फ निर्णय मत निकालो कि कौन सही है और कौन गलत है। आज जो समाज में चल रहा है, बस कुछ भी कही हुई बात आगे फॉरवर्ड कर दी जाती है, उसे समझा तो जाता नहीं है। पहले उस चीज़ को समझो, उसको देखो। आप बाबा के प्रेमी हैं, बाबा के चरणों में बाबा हारे का सहारा है, तो आप भी किसी हारे का सहारा बन जाओ। आपने भी एक पीछे एक सवाल पूछा था कि आप सपोर्ट करते हैं सिंगर्स को, आप सपोर्ट करते हैं आर्टिस्ट को। मेरे को भी किसी ने सपोर्ट किया था, मुझे आज भी याद है, मेरे अश्वनी भैया, अश्वनी अरोड़ा जी, मैं एक धर्मशाला में बैठा हुआ था चार घंटे से और मेरे को गाने को नहीं मिल रहा था। वो आज बहुत अच्छी जगह पर हैं, वो बाबा के चरणों में हैं। तो उन्होंने मेरे को देखकर बोला, इस लड़के को गवाना चाहिए। तो उन्होंने, श्याम बाबा ने शायद उनको भेजा। तो आज अगर अपने पास कुछ ऐसा है कि हम किसी के साथ खड़े हो सकते हैं और वो गा सकता है, तो क्यों नहीं करें, किस लिए नहीं करें? बस जैसे बाबा ने आपको सहारा देने के लिए किसी ना किसी को भेजा, ऐसे आप भी किसी एक का सहारा बन जाओ, बस बाबा आपके साथ हो जाएगा।
वैसे तो मैंने देखा है आप श्याम बाबा के काफ़ी भजन गाते हैं और श्याम बाबा को काफ़ी हद तक बहुत ज़्यादा मानते भी हैं। मैं ये जानना चाहता हूँ, दर्शकों को बताना चाहता हूँ कि आप और किस मतलब सभी प्रकार के जो अपने देवता जिनको हम कहते हैं, भगवान कहते हैं, तो किन किन भगवान के आप भजन गाते हैं, कौन कौन से भगवान के सभी तरह के गाते हैं, या किस पर्टिकुलर किस तरह के भजन आप ज़्यादातर गाते हैं?
देखिए, हम भजन गाते हैं तो भजन में तो सभी आ गए, और गाते हैं तो मतलब काम हो गया, तो काम तो जिसका भी कहेंगे उसका करना है, लेकिन दिल दिमाग बाबा के चरणों में लगा रहता है, तो बाबा की सेवा सबसे ज़्यादा होती है। और बच्चा जो जन्म लेता है वो माँ के चरण, माँ की कोख से जन्म लेता है, तो हमने भी माँ की सेवा से ही शुरू करी और माँ के चरणों से कीर्तन करने शुरू करे और बाबा की गोद में आके बैठ गए।
तो सबके ही भजन गाते हैं, कोई ऐसा नहीं पर्टिकुलर कि हम इनके नहीं गाते। हमारा गाना का वर्क है, काम है हमारा गाना। और जब गाना हमारा काम है तो हम तो जहाँ पे भी हमें कोई बुलाया जाएगा, अब कल को कोई मेरे को बॉलीवुड इंडस्ट्री में बुलाएगा और कहेगा कि आपको बॉलीवुड में गाना है, तो आजकल मोस्टली सवाल होता है नहीं नहीं हम तो नहीं गाएंगे या हमारा बाबा का, हम तो गाएंगे। कौन नहीं चाहता एक सीढ़ी आगे बढ़ना?
तो मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि क्या आप हिंदुस्तान में गाना चाहते हैं या हिंदुस्तान से बाहर भी गाना चाहते हैं, क्योंकि भक्त तो हिंदुस्तान से बाहर भी बाबा के।
देखिए, जहाँ जहाँ आर्टिस्ट की कदर हो, वर्ल्ड का कोई भी कोना क्यों ना हो, जहाँ आपको सम्मान से बुलाया जाएगा, जहाँ आपको इज्जत से बुलाया जाएगा, जहाँ जहाँ पर भी आपको आपको आपके काम के लिए, आपकी सेवा के लिए बुलाया जाएगा, हम वहाँ हर जगह जाएंगे। कोई पर्टिकुलर ऐसा नहीं है कि हम यहाँ आएंगे और यहाँ नहीं जाएंगे, यहाँ करेंगे। हाँ, कई जगह ऐसी होती है जहाँ पे आदमी का मन नहीं लगता तो वहाँ पे आदमी मना कर देता है कि मैं नहीं जाऊँगा, लेकिन वर्क है तो काम तो करना ही है। हम, मैंने कभी नहीं बोला कि मैं सेवा करता हूँ। सेवा करना अलग भाव है। सेवा बिन्नू जी करते हैं, सेवा सेवा में आप नंदू जी को आप कह सकते हैं सेवा करते हैं। सेवा में सबसे बड़ी सेवा अगर भजन की सेवा तो हमारे आप सब लोग नहीं जानते होंगे, आज मैं आपको एक नाम लेता हूँ, अश्विनी मोन्टू जी, हमारी दिल्ली के एक भजन गायक हैं। पेट्रोल के भी पैसे नहीं लिए उन्होंने आज तक, बत्तीस तैंतीस सालों से सेवा कर रहे हैं श्याम बाबा की। और कुछ ऐसा नहीं कि कोई गलत गलत गाते हो। रवि बेरीवाल जी सेवा करते हैं, उनके उनका वर्क कह सकते हैं आपके, वो सेवा करते हैं, हम काम करते हैं, सच यही है।
तो अब तक आपने इतने भजन गाए, इतने भजन गाए, बहुत से भजन आपके सुपरहिट हुए, उन सब भजनों में जो सबसे ज़्यादा आपका दिल को छूने वाला भजन है, क्या दर्शकों को वो थोड़ी दो लाइन गा के बताएंगे?
देखिए, मेरे लिए तो सबसे अच्छा, मेरे को जो मेरी ज़िंदगी में सबसे सबसे मन को गाने वाला भजन है वो ये बाबा तो इतना बता दे। बहुत सारे भजन है मेरी लाइफ में जो मुझे को मेरे को बहुत अच्छे लगते हैं।
दो लाइन गा के दर्शकों को थोड़ा सा।
हाँ हाँ हाँ। तेरा क्या मुझसे नाता, क्यों इतना प्यार लुटाता, नहीं मैं काबिल तेरे तो क्यों फिर साथ निभाता, मुझको प्रभु इतना बता, क्यों माफ़ की मेरी हर खता, बाबा तू इतना बता दे, हाँ बता दे, बता दे रे बाबा। मेरी लाइफ में सबसे प्रिय भजन है मुझे, क्योंकि सब कुछ ही है। सोनू भैया ने जितना अच्छा लिखा है उतना ही अच्छा दीपांकर भैया ने इसको कंपोज किया है। दीपांकर जी इसके कंपोज़र हैं। उतना ही अच्छा ड्रोलियाज स्टूडियो, कमलेश ड्रोलिया जी ने इसको उतना ही अच्छा रिकॉर्ड किया है। तो मतलब सब कुछ मुझे बहुत पसंदीदा भजन है मेरा ये।
अभी इन दिनों आपका एक भजन बहुत ही सुपरहिट हुआ, खाटू ना आऊँ तो, बहुत ही इसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
खाटू ना आऊँ तो जी घबराता है, ये भजन तो बस बाबा की कृपा से हो गया। सोनू भैया वगैरह हम सारे लोग बैठे हुए थे, तो बस एक आनंद जी हैं, कुछ लाइनें निकली और बस बाबा ने कृपा कर दी। हमने ये सोचा नहीं था कि ऐसा कुछ हो जाएगा, सिर्फ हम एक पर्सनली अपना थॉट था हमारा कि कई लोगों ने मेरे को इस पे विरोध किया, कई लोगों ने बात करी कि आपने इसमें सिर्फ आडंबर शो किया है, कई लोगों ने कहा ऐसा है, कई लोगों ने कहा वैसा है। लेकिन मेरी जो थॉट थी पर्सनली, आज मैं मीडिया में बोल रहा हूँ, मेरी थॉट ये थी कि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो खाटू नहीं आए, तो उन्हें उनके दिमाग के अंदर एक ये सोच रहती है कि खाटू कोई छोटा सा गांव होगा, वहाँ पे व्यवस्थाएं कैसी होंगी, कैसा कैसा होगा खाटू, खाटू कैसा दिखता होगा। क्योंकि हम लोग भारतवर्ष में जगह जगह कोने कोने में इंटीरियर्स में कीर्तन करने जाते हैं, तो जब हम वहाँ पे कीर्तन करने जाते हैं तो लोगों के मन में एक अलग सा भाव रहता है और लोग बड़ी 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 उत्साह से हमसे पूछते हैं, भैया खाटू में क्या है, खाटू कैसा है, खाटू में कैसे लोग रहते हैं, क्या रूम मिल जाएंगे। कई लोगों ने बोला कि यार आपने वहाँ पे सिर्फ भव्यता दिखाई, मेरा काम ही यही था, मेरे को मेरे बाप का, मेरे पिता की घर की शोहरत ही तो दिखानी थी, मैं दिखाना क्या था, मेरा पिता का घर ऐसा है, आप आइए, आपका स्वागत है, मोटिव यही था। बाकी अब लोगों ने अलग अलग तरीके से लिया तो मेरे लिए कोई मायने नहीं रखता वो चीज़। मैंने जो समझाना चाहा वो बहुत सारे लोगों ने समझा और बहुत सारे लोगों ने जाना, तो कृपा रही बाबा की, अच्छा हो गया।
तो दर्शकों, आज शीतल भैया से मुलाकात करके एक इनसे जो एक छोटी सी सवाल जवाब के रूप में आपके सामने लेके आए हैं, बहुत अच्छा लगा आपसे मिलके। और हमारे चैनल के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
आपका चैनल बाबा ने खूब कृपा करी है आप पर, बहुत जल्दी और बहुत आगे जाए, बाबा खूब आपको शोहरत दे, नाम दे, इज्जत दे, जी ट्रैक बना रहे और एक बहुत भव्य रूप में बाबा की सेवा में आप बहुत अच्छे अच्छे भजन आप डालते हैं, आप सेवा में रहते हैं, तो बस बाबा की खूब कृपा रहे आप पर और आपके पूरे इस परिवार पर, जी ट्रैक फैमिली पर। बाबा हमेशा इसको जी बनाए रखे।
तो ये हमारे शीतल भैया की राय थी, आपको कैसी लगी कमेंट में आप लिख सकते हैं। और बाकी अगर आपको ये हमारा वीडियो अच्छा लगे तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और अगले वीडियो के लिए इसी प्रकार से अब नए नए वीडियो हम लेके आते रहेंगे। इसी प्रकार से हमारा जी ट्रैक चैनल आगे बढ़े, इसके लिए अगर आपको अच्छा लगे हमारा ये वीडियो तो आप इसको सब्सक्राइब ज़रूर करें। साथ में बेल आइकन भी साथ में दिया हुआ है, अगर उसको आप दबाएंगे तो आपके पास हमारे लगाए हुए वीडियो सबसे पहले आपको मिलेंगे। तो इसीलिए हम चाहते हैं जाते जाते एक बार फिर से यही कहूँगा कि इस चैनल को आप सब्सक्राइब करके रखें ताकि हमारे वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे और इसी प्रकार के वीडियो हमें बनाने की, हाँ, इस वीडियो में हमारी कोई गलतियां रही हों या कुछ ऐसे शब्द आए हों उसके लिए हम क्षमा प्रार्थी हैं।
अगर आप हमें अपनी राय दे सकते हैं और स्क्रिप्ट पे हमारे नंबर भी इस पे चल रहे हैं। शीतल भैया के लिए अगर कोई चीज़, कोई संदेश हो, वो मेरे GADHWAL STUDIO के नाम से इस पे स्क्रिप्ट पे जो नंबर आप देख रहे हैं, उस नंबर पे आप हमें मैसेज के थ्रू कुछ बता भी सकते हैं। और शीतल भैया के लिए हम इतना ही कहना चाहेंगे कि ये दिनों दिन और तरक्की करें। इसी के साथ जय श्री श्याम,
जय श्री श्याम। सभी प्रेमियों को बहुत बहुत नमस्कार। फागुन आने वाला है, सबको बधाइयाँ, बहुत बहुत बधाइयाँ। जय श्री श्याम।
जय श्री श्याम।